हेलो मेरे प्यारे बच्चों, ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। आपके माता पिता, अभिभावकों और दर्शकों को मैं हार्दिक अभिनंदन करती हूँ। आज मैं आपको लेसन टेन सिखाने वाली हूँ। क्लास फोर के स्टूडेंट आप तैयार हो जाइए। टेक्स्ट बुक में आप पेज नंबर ट्वेंटी फाइव निकालिए। सबसे पहले लेसन का नाम देखिए। लेसन का नाम है कृषक की कृपा। क्री देख रहे हैं ना आप, इसमें क है, नीचे में री का मात्रा है। श क, कृषक क, बड़ी ई की मात्रा है तो हो गया की, और ये हो गया क में री का मात्रा क्री, प में आ का मात्रा कृपा। इस लेसन में आपको ये जो ब्रैकेट में दिया हुआ है री की मात्रा, वही आपको मैं पहले सिखाऊंगी, उसके बाद जो लेसन में स्टोरी दिया हुआ है वो मैं आपको बताऊंगी। तो आप तैयार हैं ना बच्चों? तो निकालिए पेज नंबर ट्वेंटी फाइव और हो जाइए तैयार मेरे साथ। री, री से कौन कौन शब्द बनता है उसको पहले जानिए, जिससे आपको उच्चारण करने में आराम मिलेगा। री, री फॉर ऋषि, ऋण, ऋषभ, ऋषिराज। री आपको इससे पहले मैं बताई थी वॉवेल्स कंसोनेंट के बारे में, लेसन वन में अल्फ़ाबेट्स है, उस उसमें आपने पढ़ा था शॉर्ट वॉवेल्स, लॉन्ग वॉवेल्स। तो ये री क्या है आप खुद ही जानिए, री क्या है, शॉर्ट वॉवेल्स। तो अब री की मात्रा का हम लोग यूज देखेंगे। यहाँ पढ़िए और समझिए, रीड एंड अंडरस्टैंड। आप चित्र देखकर पहचान गए होंगे कि ये क्या का चित्र है, ये हिरन का है। हिरन को मृग कहते हैं। म में देखिए री का मात्रा और ग, ये हो गया मृग। दूसरा पिक्चर देखिए, ये क्या है बच्चों, ये पेड़ है। पेड़ का साइनोनाइम्स वृक्ष होता है। तो वृक्ष कैसे लिखेंगे, व, य र ल व, व में री का मात्रा डालेंगे और छ, ये हो गया वृक्ष। नेक्स्ट क्या है, ये देखिए तस्वीर देखिए, किसका है ये चित्र, ये घर का चित्र है। घर को गृह भी कहते हैं। तो ये देखिए ग, री का मात्रा ह, गृह। नेक्स्ट है कृषक। कृषक पहले भी मैं बता चुकी हूँ, लेकिन एक बार और देख लीजिए। क में क्या का मात्रा है, री का, श क, ये हो गया कृषक। तो अभी तक आपने री का मात्रा का यूज देखा और री से जो शब्द बनते हैं उसको प्रोनाउंस किया। तो आप समझ गए होंगे कि री का मात्रा कोई भी कॉन्सोनेंट में लगाएंगे तो लास्ट में आर आई आएगा। जैसे क्री लिखेंगे तो के आर आई क्री हो गया। जैसे श्री लिखेंगे तो एस आर आई श्री हुआ।
नेक्स्ट देखिए, कुछ मैं आपको बताऊंगी इससे रिलेटेड वर्ड। मैं आपको समझने के लिए यहाँ इंग्लिश में भी लिख दी हूँ। देखिए, दृग, द में री का मात्रा और ग, ये हो गया दृग, डी आर आई जी, दृग। समझ में आया ना बच्चों? नेक्स्ट देखिए, तृण, त ये री का मात्रा है और ये न, तृण। बृहद, ब री का मात्रा ह द, बृहद। नेक्स्ट देखिए, गृहिणी, ग में री का मात्रा ह न बड़ी ई की मात्रा, ये हो गया गृहिणी। सबका इंग्लिश मैंने दे रखी है यहाँ पर, जिससे आपको मीनिंग जानने में परेशानी नहीं होगी। नृप, नृप राजा को कहते हैं। न में री का मात्रा नृ प, नृप। इसके बाद देखिए तृषा, तृषा मीन्स होता है थ्रस्टी, प्यासा हुआ, बहुत प्यास लगी रहती है ना, उसी को कहते हैं तृषा। त री का मात्रा, श आ का मात्रा, तृषा। नेक्स्ट है कृतज्ञ, क री की मात्रा, त ज्ञ, कृतज्ञ। सदृश, श द री की मात्रा, श, सदृश मीन्स सिमिलर, एक समान। नेक्स्ट देखिए मृत, मृत है मीन्स डेड होता है। तो म में क्या का मात्रा है बच्चों? री का, तो हो गया मृ, M R I, M for म होता है, तो एम आर आई मृ और टी से तो होता है मृत। कृपण, कृपण मीन्स कंजूस, माइजर जिसको कहते हैं। क री की मात्रा प न, कृपण। मृदुल, म री की मात्रा द उ की मात्रा ल, मृदुल। नेक्स्ट है पृथक, प री की मात्रा थ क, पृथक। तो अब इसमें आप लोगों क्या देखा कि री का मात्रा लगाने से उसका उच्चारण कैसे करते हैं। तो आप एक बार सीधा जाइए, पढ़िए, तेजी से पढ़िए। दृग, तृण, बृहद, गृहिणी, नृप, तृषा, कृतज्ञ, सदृश, मृत, कृपण, मृदुल, पृथक।
इसको आप पढ़िए और इंग्लिश में भी आपका लिखा हुआ है, उससे आप इसका अर्थ जानिए। अब आगे हम लोग बढ़ेंगे। अब किसान के बारे में क्या क्या बातें आप लोग जानते हैं वो हमसे शेयर कीजिए। किसान हम लोगों को क्या देता है, क्या लाभ होता है, हम लोगों को किसान के बारे में क्या फीलिंग्स है वो थोड़ा शेयर करेंगे, उसके बाद हम लोग फिर स्टोरी की ओर बढ़ेंगे। सबसे पहले बच्चों जानिए, किसान अन्न उपजाती है। जितने भी खाने का चीज़ है जो खेत में उपजता है वो कौन उगाते हैं? किसान। किसान हमारे अन्नदाता हैं, इसीलिए हम लोगों को उनका रेस्पेक्ट करना चाहिए, उनकी आदर करना चाहिए, उन्हें सपोर्ट करना चाहिए। क्योंकि हम लोग कितना भी पैसे कमाएंगे, अगर किसान खेती नहीं करेंगे तो क्या खाएंगे? क्या बच्चों हम लोग पैसे खा सकते हैं? नहीं ना। तो हम लोगों का प्राण का रक्षक कौन है? किसान है। हम लोग खाना नहीं खाएंगे तो क्या जिंदा रह पाएंगे? नहीं ना बच्चों। तो किसान महान महान है, किसान हमारे अन्नदाता हैं, इसलिए किसान को हमेशा हम लोगों को सपोर्ट करना चाहिए, कहीं भी हो उनकी सहायता करनी चाहिए, क्योंकि वही ऐसे आदमी हैं जो हम लोगों को खाने का जितना भी सामान है वो खेती में ग्रो कर करते हैं कि ना, खेती में लगाते हैं, चाहे वो अनाज हो या दाल दलहन हो या फल हो या सब्जी हो, है ना बच्चों। तो किसान हम लोगों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो यहाँ पर जो किसान है वो देखिए खेती में क्या लगा रखे हैं, आप पिक्चर देखिए, खेती में क्या लगाए हैं बताइए आप, क्या है ये खेती में? ईख है, ईख को कहते हैं शुगर केन। तो देखिए यहाँ से पहले पढ़ेंगे, एक कृषक था, वह ईख उगाता था। एक मृग भागता हुआ आया, वह ईख में छुप गया। तभी धनुष बाण लिए एक नृप आया। नृप शिकार करना चाहता था, वह पूछ रहा था, मृग किधर गया? कृषक चुप रहा। नृप उधर से चला गया। मृग बच गया। कृषक बहुत खुश हुआ। अब देखिए इसमें क्या कहानी है। कहानी है कि एक किसान था, वो अपने खेत में शुगर केन मीन्स ईख लगाया हुआ था। क्या लगाया हुआ था किसान अपनी खेत में? ईख। ईख की खेती किए हुए था। एक दिन किसान अपने खेत की तरफ घूमने गया हुआ था। उसी समय में किसान ने देखा कि एक मृग, मृग हिरन को कहते हैं, एक हिरन उधर से दौड़ता हुआ आया। किधर आया? ईख के खेत के तरफ। और वो हिरन खेत में जाकर छुप गया। कहाँ छुप गया? ईख के खेत में। किसान ये सब देख रहा था। उसी समय एक राजा धनुष बाण लेकर शिकार करने के लिए खेत की ओर आ रहा था। उसने देखा था हिरन को, इसीलिए हिरन डर से कि राजा से बचने के लिए ईख के खेत में जा कर के छुप गया, क्योंकि राजा धनुष बाण से उसका शिकार करना चाहता था, उसे मारना चाहता था। किसे मारना चाहता था? हिरन को। इसीलिए हिरन छुप गया। उधर से राजा आया और किसान से बोला, क्या बोला, क्या पूछा उसने? मृग किधर गया, हिरन कहाँ गया? किसान से पूछा। किसान चुप रहा, किसान कुछ भी नहीं बोला, क्योंकि अगर किसान उसे बता देता कि हिरन इस खेत में, ईख की खेत में जा कर के छुप गया है, तो राजा उसे मार भी सकता था, है ना बच्चों? तो किसान चुप रहा। राजा उधर से चला गया। किसान जब उसे कुछ नहीं बोला तो राजा वहाँ से चला गया। तो राजा वहाँ से चला गया, मृग तो उसमें छुप गया था, हिरन खेत में जो छुपा हुआ था उसका जीवन बच गया। तो किसान बहुत खुश हो गया। क्यों खुश हो गया? क्योंकि किसान राजा को नहीं बताया कि हिरन ईख के खेत में छुपा हुआ है, इसीलिए तो हिरन का जान बच गया। अगर किसान बता देता कि इसमें छुपा है तो राजा उसे मार देता, इसीलिए किसान बहुत खुश हो गया। हम लोगों को भी जानवर को नहीं मारना चाहिए। अब आपका टेक्स्ट बुक में वर्ड मीनिंग दिया हुआ है, तो वर्ड मीनिंग आप देखिए। पहला कृषक पहले भी बता चुके हैं, फार्मर। नेक्स्ट देखिए कृपा, कृपा मीन्स काइंडनेस। नेक्स्ट ईख है, बड़े ई ख, ईख को शुगर केन कहते हैं। उगाना, उगाना मीन्स ग्रो करना, खेत में जो हम लोग लगाते हैं ना सब्जी फल अनाज उसी वो बड़ा होता है उसी को कहते हैं उगाना। और धनुष, धनुष हुआ आपका बो ना। और शिकार, शिकार मीन्स हंटिंग करना। शिकार कैसे पढ़ेंगे बच्चों? स ये छोटी मात्रा, क और आ की मात्रा, र, शिकार। नेक्स्ट नृप पहले भी बता चुके हैं, किधर मीन्स वेयर, ओके। क छोटी मात्रा, ध र, किधर, मृग। मृग पहले भी बता चुके हैं, फिर एक बार आप देख लीजिए। म री की मात्रा, ग, मृग। वान, ब आ की मात्रा और न, बान। तो इसमें आपने बच्चों किसान के बारे में देखा, किसान बहुत ही दयालु था, है ना बच्चों, इसीलिए किसान ने हिरन की जान बचाई। नेक्स्ट में देखिए, अब किसान क्या क्या करते हैं, किसान का काम देखिए क्या क्या करते हैं। ऐसे ही नहीं है बच्चों कि जा कर के हम लोग धान का पेड़ लगा देंगे और वो धान उसमें उगने लगेगा, वैसी बात नहीं है। उसके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ता है। जिस तरह आप लोग पढ़ाई में मेहनत करते हैं तो एक स्टार दो स्टार पाते हैं ना, उसी तरह किसान भी अपने खेतों में मेहनत करते हैं तो बहुत ज़्यादा अनाज पाते हैं, जो उसमें उगने के लिए लगाते हैं वो ज़्यादा पाते हैं। तो देखिए किसान क्या कर रहा है, पहली तस्वीर आप अच्छा से देखिए क्या क्या है। किसान है, हल है और बैल भी है। कितने बैल हैं? दो है। और किसान उसे लेकर के क्या कर रहे हैं, खेतों की जुताई कर रहे हैं। देखिए क्या कर रहे हैं किसान, खेतों की जुताई कर रहे हैं। जब पानी गिरने वाला रहता है तो उससे पहले किसान जो है सो खेतों की सफाई करते हैं, जुताई करते हैं, जिससे क्या होता है उसमें का मिट्टी हल्का होता है और पानी गिरने से ज़्यादा पानी उसमें अंदर में घुस पाता है, जिससे खेती अच्छी होती है। इसीलिए किसान क्या करते हैं, खेतों की जुताई करते हैं। फिर पानी गिरता है तो देखिए किसान क्या करते हैं। आजकल तो आप लोग देखते होंगे जो आजकल पानी खेती कितना आदमी लगाया है, है ना बच्चों, अभी सीजन है पानी खेती करने का। तो ये देखिए क्या लगा रहा है, धान का पेड़ ना, धान का पौधा लगा रहा है। पहले लगाएगा, छोटा छोटा होगा, फिर वहाँ से उसको ट्रांसप्लांट करता है और उसके बाद ये लगाता है। तो ये देखिए ये किसान है, है ना, जो पहले जुताई किए फिर यहाँ पर खेत में अपना फसल लगा रहे हैं। ये फसल थोड़ा बड़ा होगा, फिर इसके बीच में थोड़ी थोड़ी जंगल आ जाएंगे, उसको भी वो लोग निकाल देगा, उसमें से अनावांछित जो पेड़ रहेगा उसको उसमें से निकाल देगा। नेक्स्ट देखिए गन्ना की कटाई कर रहे हैं, इसमें क्या कर रहे हैं, कटाई कर रहे हैं, है ना बच्चों।
नेक्स्ट देखिए, ये हिरन, उधर जो आप मृग देखे थे उसी का हम यहाँ पर पिक्चर दिखा रहे हैं, जिससे आपको बहुत ही आसानी होगी जानने में। ये हो गया आपका नृप, है ना बच्चों? नीचे में राजा को देख रहे हैं ना, ऊपर में देखिए हिरन और उधर आपका है क्या? तीर। तीर देखें, एरो, और ये हो गया आपका बो, इस पार्ट को कहते हैं बो धनुष। नेक्स्ट देखिए बच्चों, वो जो हंटिंग करने गया था ना, देखिए हंटिंग का पिक्चर मैंने यहाँ पर लगा रखी है। हंटिंग करने गया था, कौन गया था हंटिंग करने के लिए? राजा गया था हंटिंग करने के लिए। अब देखिए, अब आप स्टोरी सुने, किसान के बारे में जाने, आप भी कुछ बताइए। आपके गांव में भी बहुत तरह के खेती की जाती है, है ना बच्चों? गेहूं, ईख, मटर, धान, तरह तरह की सब्जियां, फल, है ना? दल, दाल, दल, दाल के पेड़ भी लगाए जाते हैं ना, जिससे चना दाल जिस हम लोग खाते हैं वो चना का पेड़ लगाते हैं, उसमें से निकलता है मसूर दाल, है ना बच्चों, मटर। तो अब देखिए अभ्यास वन में क्या है, सही शब्द छांट कर खाली जगह भरिए। जो अभी आपने अपनी लेसन में पढ़ाई की उसी में से आपको खोज करके इसमें भरना है, फिलअप करना है। तो क्वेश्चन नंबर वन क्या है, कृषक। यहाँ पर डैश दिया हुआ है, इसमें आपको खोज कर भरना है। उगाता था, क्या उगाता था? तीन ऑप्शन दिया हुआ है, गेहूं, ईख, मटर। अब आप बताइए कहानी में क्या सुने, क्या समझे, क्या उगाता था किसान? मटर। वेरी गुड, क्या उगाता था? मटर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक डैश भागता हुआ आया खेत के तरफ, क्या भागता हुआ आया? कौन जानवर था, नाम बताइए। अभी थोड़ा देर पहले ही मैं उसका चित्र दिखाई हूँ ना, तो आप बताइए क्या था। ऑप्शन मैं बोल देती हूँ, मृग, मृग मीन्स हिरन, नृप मीन्स राजा, लड़का तो आप जानते ही हैं, बॉय को कहते हैं। तो क्या होगा करेक्ट आंसर? मृग। एक मृग भागता हुआ आया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, नृप डैश धनुष लिए आया, क्या लेकर के आया था? भाला, वान, बंदूक। क्या लेकर के राजा आया था? नृप कहते हैं राजा को। क्या लेकर आया था? बाण और धनुष न। तो यहाँ देखिए नृप बाण धनुष लिए आया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अंत में डैश गया, क्या? भाग, बच, डर। अंत में मृग डैश गया, क्या कहाँ गया मृग? भाग गया, न डर गया, न बच गया। क्या हुआ बोलिए?
बताइए। अंत में मृग बच गया। कैसे बच गया? उसको कौन सेव किया? किसान, है ना? किसान ने ही हिरन की जान बचाई। अब अगली क्वेश्चन आपका क्या है? चित्र ढूंढ कर चिपकाइए। अगर आपको चित्र नहीं मिले तो आप क्या कीजिए, आप खुद भी यहाँ ड्रॉ कर सकते हैं। ड्रॉ कीजिए, उसमें कलर भरिए। कोई ज़रूरी नहीं है कि आप खोजते खोजते टाइम वेस्ट कीजिए, आप खुद भी पिक्चर बना सकते हैं, उसमें कलर डालिए। तो ये है मृग। मृग तो जानते ही हैं ना, डियर का चित्र यहाँ पर बनाना है। और अगला है नृप। नृप मीन्स राजा। इसीलिए पहले मैं आपको चित्र दिखा दी हूँ, अगर आपको नहीं मिले कहीं तो आप खुद भी उसे देख करके ड्रॉ कर सकते हैं। यहाँ राजा का पिक्चर लगाइए। और नेक्स्ट आपका है कृषक, किसान। किसान का चित्र लगाइए इसमें। किसान का चित्र आप हल जोतते हुए लगाइए या प्लांट लगाते हुए लगाइए या प्लांट काटते हुए भी लगा सकते हैं, है ना बच्चों? तो चलिए, आज आपने जाना किसान के बारे में और री की मात्रा का प्रयोग कैसे किया जाता है। फिर आपको मैं इससे पहले मैंने अल्फ़ाबेट पढ़ाई थी, उसके बारे में भी कुछ यहाँ उसका प्रयोग आया। आपका आज ये तीसरा लेसन ख़त्म हो गया। पहले मैंने लेसन वन पढ़ाई थी, उसके बाद आपको बॉडी पार्ट्स का नाम बताए थे और आज आप लोगों ने किसान के बारे में जानकारी प्राप्त की। अब ये आपको अच्छी तरह लिखना है। मृग रहता जंगल के अंदर, उसके दृग है कितने सुंदर। हाथों में ले घृत बाती, मेरी माँ मंदिर में जाती, नृसिंह जी की पूजा करती। इसको आप लिखिए पेज नंबर ट्वेंटी सिक्स। फिर मिलेंगे। धन्यवाद। बाय बच्चों।